अब दोड कर गया और नारेण के चर्णों को पकड़ कर कहा नाथ आप क्यों आयो यह थे बताओ भगवान ने का आपको मालूम नहीं में लच्छमी को लेने आया हूं पर लच्छमी को तो मैं अपनी हां रखना चाहता हूं नाथ मैं इसको छोड़ नहीं सकता में लच्छमी की को छोड़ नहीं लेकर जाओ के सान रोने लगता अगाए तब्भगवान नरेड ने धन तैरस की पूजन का मात्व समझाया तब भगवान में धन्तेरस की पूजन का महत्व संजाया सुनो किसान म्रत्यूर लोक में रहने वाला मानव अगर धनवंतरी की पूजन करता है धन्तेरस के दिन कार्थिक महिने में पढ़ने वाली सुन्दर त्रयोद शीति थी को जो धन्मंतरी की पूजन करेगा उसके घर से लचमी कभी बाहर नहीं जाए नरेंड जैसी वोले तो किसान तुरंत प्रसंद हो गया प्रभू प्रभू आप मुझे उपाए आप मुझे वह पूजा का प्रयोग आप मुझे महत्व उस धन्मंतरी पूज अधन का बता दीजिए जिससे मेरा कल्यान हो जाए जिससे मेरा उध्धार हो आज भगवान विश्नु बोले किसान सुनों यह धन्मंतरी मेरा ही एक अंशुक जैसे मेरे हाथ में शंक चक्र गदा प्रमसब्धारन करा हुआ हूँ उसी तरह धन्मंतरी का स्वुरूप का तो एक हाथ में उनके विचक्र है एक हाथ में उनके शंक है एक हाथ में उनके आउशदी है एक हाथ में अम्रत का कलश है और भगवान स्वयम नरायन का अंश प्रगठ पुड़ा भूल धन्वंतरी भगवान की धन्वंतरी भगवान की कहते हैं धन्वंतरी भगवान का प् देव को देखकर कहा वारे प्रभु वा क्या सुन्दर सुरूप धारन करकर आयो हो प्रभु जब मेरे लिए अभिश्य लेकर आये थे तब एक आनंद दूसरा था पर आज अमरत लेकर आयो उसका अनंद दूसरा है आट है कि वह को बात अलग अए महारव भArt कि अधिवा पुरान की कथा कर ती है तो तरह कि को एंची आट होती है यह मैं अपने कुर्बर कर दिया अप्शब्ड कर लिया ताना दे दिया गालीया दे लेकर आएक अमरत लेकर आए शीव जी घाते है जो अमरत लेकर आरा उसका आनंद ही दूसरा है उसके चेहरे की ही दूसरी है कि बागवान विश्न को सुनो किसान रहां मैं आपको धनवंतरी पूजन का विधान बताता है बागवान करते हैं किसान सुन्दर कृष्ण पक्ष की त्रियोदशी को कार्थिक के महिने में धन्वंतरी देव का पूजन धन्तेदस का पूजन माना जाते हैं सुनों किसान एक सुन्दर भूमी पर देशी गाय का गोवर से लीपन करकर अगर गाय का गोवर ना मिले सुन्दर जल से लीपन करकर वहाँ एक सुन्दर चोक को पूर कर आप सभी को ग्यात होगा कि चोक पूर्णे में रांगोली का प्रयोग नहीं होता आप लोगों को मालूम होगा चोक पूर्णे में आटा और हल्दी का प्रयोग होता है कि का प्रयोग होता है आटे और हल्दी का प्रयोग क्यों होता है क्योंकि आटा सम्रद्धी को बढ़ाता है लच्मी बेभाव को बढ़ाने वाली हल्दी होती है इसलिए जब चोग पूरा जाता है भूमी पर तो चोग पूरते समय आटा हल्दी का प्रयोग करते हैं थोड़ा गदन्ट बटा रहा हैं किसान को धंतेरस के पूजन का कविनटी और जो भगवान बिश्णु ने वताया है वहिए पूजन के डुक्षरण कर रहे हैं आज धंतेरस के सुफ्णा पूजन करें और शिव महापुराण के इस भाव को विश्नु पुराण के इस भाव को इसकंद पुराण के जबाव को आप धारण करें और जो विधान भगवान विश्नु बता रहे हैं उसके हिसाब से उसके अनुसार आप लच्छ मी का पूजन धन्ते दसका पूजन चौकी लगाए जवरंग लगाएं पाटाल पर सुंदर लाल बस्त्र धारण करा दे लाल वस्त्र विछा दे मैं एक थाली लें कि उस थाली पर कंकु से रौली से कंकु से गिला करकर स्वर्स्तिक का निर्मान कर का कि स्वस्तिक का निर्वान करकर घर में अगर चांदी का सिक्का हो अगर चांदी का सिक्का नहीं हो चांदी का क्वाइन नहीं हो तो अपने घरता एक का सिक्का दो का सिक्का पांच का सिक्का दस का सिक्का जो भी आपके घर में हो वो क्वाइन ले महारत उसको थाली के अंदर पर रग दें स्वस्तिक के ऊपर फिर उसका इसमर्ण करें आटे के साथ दिये बनाएं एक ठाली में एक पलेट में धकलें घी के दिये बनाएं और उसमें सुंदर बाती को लगाएं ध्यान दीजिए गा इसमें जो बाती लगेगी वो लंबी बाती लगेगी लच्छमी जी की पूजन में जितनी भी बाती लगे वो लंबी लगे मारत गी के दिये लगा दें साथ साथो दिया को प्रजुलित कर ले प्रगट कर ले एक दिया तेल का लगा ले तेल का जो दिया लगाया है जहां पर आपने सिक्का रखा है क्वाइन रखा है उसका left hand मतलब आप ऐसे बेटे हो तो आपका सीधा हाथ की और आप तेल का दिया लगाया है और जो साथ दिये आपने लगाया है वो लच्छमी जी के right hand मतलब आपका left hand हो गया लच्छमी जी का right hand आपका left hand हो आपका उल्टा आपके वहाँ पर साथ दिये जो आपने परजुलित करें हैं तो प्लेट में रखा है सुन्दर थाली जो आपने पूजन के तयार करी है उसमें कूकू, रोली, हल्दी, अभीर, गुलाल, चंदन, मौली, लाल धागा, मौली, अमर बिल के तुकड़े, कमल गट्टे, हल्दी की गांट, सुन्दर भाव में उसको रखे, जल का पात, सुन्दर आनंद से, जो क्वाइन, चंदी का और देसी क्वाइन आपने जो रखा है, उसका जल से पूजन करे, लच्मी पूजन का समय अलग-अलग होता है, पर धन्तेरस की पूजन का जो समय है, वो प्रदोष काल से प्रारम हो जाता है, कब से प्रारम हो जाता है, प्रदोष क्योंकि शिव के द्वारा निर्मी थे, लच्मी पूजन का बाद, महाराज, क्वाइन का पूजन करें, कंक है लग्षा है उसको लपेटना प्रारम करें य lovers को लपेटें पहले चांदि का सिक्ळ जो आप ने रखा है कि थाली आफ है फिर यस फर जल का चीटा देकर उसका पूजन करें हाल्दी अरौली मौली चंदन अधिक लगा कर सुन्दर भाव से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर उल्टे हाथ में चावल लेकर माता लचमी के ऊपर जो दो सिक्के रखे हैं उनका पूजन करें साथ में जब चावल छोड़ते जाएं तो गणेश जी कभी स्मरण करते जाएं रिद्धी सिद्धी के दाता श्री गणेश जी महराज आप हमारे यहां पर सदा माता लच्मी को लेकर कुवेर भंडारी को लेकर सदा विराजमान नारायन को लेकर सदा विराजमान रहें चावल छोड़ते जाएं और बाबा से विंती करते जाएं माता लच्मी से निविदन करते जाएं भगवान शिव का इस्मरण करें माता लच्मी का इस्मरण करें रिद्धी सिद्धी के दाता भगवान श्री गणेजी महराज का इस्मरण करें छोड जब चावल पूर्ण छोड़ दे में पूजन पूरी तरह से हो जाए तब महराज साथ सुन्दार आनंद से अमर बेल के तुकड़े आमर बेल वरक्षण पर पील के बेल चलती पृफ दर लोता ही वह किसी भी विरक्षण पर डली दती ऑँए बेल खेलाती है यह अमर बेल लच्छमी पूजान में सम्रध्धी के लिए मकान के महुरत के समय पर ग्रह प्रवेश के समय पर बहुत कार्या यह अमर बेल को पानी की जरुवत भी नहीं पड़ती आप रूप किसी विरक्ष पर डाल दी जाए वो अपने आप फलती चली जाती कि उसी तरह हमारे यहां भी हम भगवान से यह प्रात्ना करते जैसे अमर बेल बिना पानी पड़े भी किसी विरक्ष पर डाल दी जाए पनप्ती जाती है बढ़ती चली जाती है से हमारे घर में बेभाव लच्मी बढ़ती जाए अमर बेल के साथ तुकड़े कमल गट्टे साथ हल्दी की गठान साथ माता लच्मी को समर्पित कर दें दोनों हातों में हल्दी पिसी वी लीजिए और माता लच्मी के ऊपर उसे चड़ाना प्रारम कर दीजिए साथ बार पिसी वी हल्दी वो सिक्कों पर चड़ा दें अपनी मनों कामना करकर अपने घर में माता लच लच्मी को बिडाजमान करने के जब हल्दी पून चड़ जाए हाथ में कुंकू ले लीजिए रोली ले लीजिए उस रोली कुंकू को भी माता लच्मी को समर्पित करें तब इसके पश्याद सुन्दर जो भी घर में मिष्ठान हो मीठा हो नहीं हो शक्कर हो गुड़ हो मिश्री हो जो भी आपके पास में हो खड़ी सक्कर हो वो भगवान को माता लच्मी को भोग रख दीजिए अगर कुछ मीठा बना हो तो मीठा रख दीजिए महाराज है है घर में संपोर्ण पूजन करकर आपके घर में जो देवालाए में भगवान बेटें उनका भी पूजन करिके पूजन करने के पश्याद आप माता लच्छमी से निव्यदन करिये हेम आप हमारे अ सदा विराजमान हो महाराज यह जो पूजन भगवान-विष्णु bizi न और उनको यह पांच दिन की पूजन है पूरी-फूरी आज कौन से दिन का पूजन बता का ऑसा धन तेस से रूपचवदास अमावस्या एकम और चुर्ट टीन तक दीपावली का पर्व मनाया जाता है कि दी अनद पूजन करने के बाद जो साथ दिये आपने प्लेट में रखे हैं ठाली में रखे हैं पूजन के लिए घी के उन सातो दियों से माता लच्मी की आरती उतारी है कि उन्हें साथों दियों से माता लच्मी का पूजन करिए माता लच्मी से विंपी करिए हम आपके पुत्र हैं मा आप हमारे घर का रस्ता भूल गई हो मा बहुत कश्ट है बहुत दुखी है पर भगवान शिव पर विश्वास करकर कुबेर भंडारी पर कुबरेश्वर महादेव पर विश्वास करकर भगवान नरेन के सुन्दर प्रसंग पर विश्वास करकर मा भगवान शंकर का अनुमोधन करकर है मा आप हमारे घर में विराजमान हो मा आप हमारे मार्ग को हमारे घर के रस्ते को मेरे खरके द्वार को आप भूल गई हो मा थे वे बहु लच्च मीлемड़न लच्मी शनतलाच्च मेklär माल अप हमारे घर में वीराजमान साथ दीप जो परजुलित करें हैं उससे माता की आरती उतारिये फिर माता को जोली पसार कर प्रणाम करकर भूमी पर नमन करो जब जोली पसार का प्रिणाम करें जोली को अपनी और गिरा लें और माता को नमन करकर जो साथ दिये आपने लगाए हैं उन साथ दिये को अलग-अलग स्थान पर ले जाकर जैसे घर के हॉल में एक रसोई घर में एक जहां पर आप लच्छमी रखते हो उस इस्थान पर एक तुलसी के क्यारे के पास में ऐसे अलग-अलग साथ इस्थान पर उन दीप को रख दिया जिए एक गवान का जहां पूजन हुआ है लच्छमी की जहां अराद ना करीए एक दीप वहां पर भी रखा जाए जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में फिर कहेंगे तेल का माता लच्मील के उल्टे हाथ और हम धीक दिया माता लच्मील के सीधे उत भी है की अगम हभका यद्यानि जहां तेल का दिया रखाएगा इस जो जहां आपका उलच्मी निविदं का 동 Sn Sp rec 19 कुछ Atmos兩 के साथ विराजमान न शाथ में अमार यह सदा विराजमान हो एसी करा कर दें कंद मारा धोन we artery करकर बड़ा उस्सभा वरा रा आनन रखना ये भाव सब लिखान गरमें भगवान daughter किसां से ऊपने अगर धनवंतरी पूजन करिये धनत्यरस की पूजन तरी यह कोई बस्तु कोई सामगर अगर आप लेकर आयज वए पात्र लेकर आयए को स्का में का पात्र लाए जो भी वस्तु आप नहीं लेकर आये हो उसका की पूझन उसी दिन कर लेना चाहिए कि उसका क Astra कि बड़ा भाव रखकर भगवान विष्णु ने किसान को बताया है किसान सुनकर बड़ा प्रसंद हुआ नरेन रभू क्या मां फिर मेरे घर में रहेगी भगवान करते हैं सुनो किसान ये लच्मी अगर आप धनवंतरी का पूजन करते हो धनतेरस का पूजन संदर कार्थिक के महिने की कृष्ण पक्षी की त्रियोदशी को अगर आप कर रहे हो तो ये लच्मी भले मेरे साथ बेकुंठ में जाकर रहे लगए कि